हेलो एवरीवन, जैसे कि आप जानते हैं कि आइल्स में मास्क पहनना कितना ज़रूरी है। तो IELTS Speaking मास्क के साथ देने में कुछ candidates को प्रॉब्लम आती है, तो ये वीडियो उन candidates को हेल्प करेगा जिनको मास्क के साथ बोलने में प्रॉब्लम आती है। होपफुली हमारे ये tips आपको हेल्प करेंगे। जैसे कि आप जानते हो, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से आइल्स के सारे मॉड्यूल्स में मास्क पहनना कितना ज़रूरी है। इसकी वजह से कुछ candidates को प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्योंकि मास्क कई बार इरिटेटिंग हो जाते हैं और कई बार हमें ब्रीथ करने में प्रॉब्लम आती है, specially while speaking, and it can also muffle speech. Means हम जितना बोल रहे हैं दूसरे को उतना सुनाई नहीं दे रहा, उससे कम सुनाई दे रहा है, तो इससे आपका स्कोर कम होने की संभावना है। होपफुली ये वीडियो आपको हेल्प करेगा कि आप मास्क के साथ कैसे IELTS Speaking को हैंडल करें। सबसे पहले मेरी एडवाइस है, जैसे कि आइल्स की फीस आप सबको पता ही है, आपको बार-बार एग्जाम देना इजी नहीं होता, तो बेटर है कि आप थोड़ा मनी अपने मास्क पे भी स्पेंड करें, क्योंकि ielts exam में आपको अपना मास्क लाने की ऑप्शन भी है। तो बेटर है कि आप गुड क्वालिटी का मास्क लें जो आपको प्रॉपरली बोलने और सांस लेने में हेल्प करे। यानी कि ऐसा मास्क मत पहनिए जो आपको डिफिकल्ट कर दे बोलना और सांस लेना। It has to be of good quality. तो आप कई बार क्या होता है कि मास्क हमारा इतना लूज होता है कि वो उतरता ही रहता है, तो बेटर है आप अपने फेस के साइज के अकॉर्डिंग का मास्क पहले ही लेके जाएं और हमेशा कंफर्टेबल मास्क लेके जाएं जो आपको फिट हो आपके फेस साइज के अकॉर्डिंग, ताकि बार-बार वो लूज भी ना हो, इतना टाइट भी ना हो कि आपको ब्रीथ करने में प्रॉब्लम हो। और एक चीज़ बहुत ज़रूरी है IELTS Speaking में कि आप बार-बार अपना मास्क टच ना करें, क्योंकि आपका ध्यान स्पीकिंग की तरफ होना चाहिए। ये बड़ा अनोइंग और रिस्की रहेगा कि आप स्पीकिंग की तरफ ना ध्यान देके मास्क को ही एडजस्ट करे जा रहे हो, क्योंकि मास्क बार-बार नीचे पुल हो रहा है। तो आप ध्यान दें कि मास्क इतना कंफर्टेबल हो और फिट हो कि आप बार-बार उसको छेड़ नहीं रहे, और उसको बार-बार टच भी नहीं करना चाहिए। एक बार वो जैसा पहन के आप चले गए, आप अपना स्पीकिंग पे फोकस रखें, ना कि मास्क पर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है कि आप मास्क के साथ पहले से ही प्रैक्टिस कर लें, चाहे आप अपने ट्यूटर के साथ, फ्रेंड के साथ, फैमिली मेंबर के साथ प्रैक्टिस करें, लेकिन एग्जाम से पहले आपको स्पीकिंग की प्रॉपर प्रैक्टिस होनी चाहिए मास्क के साथ। आप अगर पहले से प्रैक्टिस करते हैं तो आप ये एक्सपीरियंस सिचुएशन को पहले से ही कर लेंगे, तो आपको वहाँ प्रॉब्लम नहीं आएगी ten to fifteen minutes mask के साथ बोलने में।
ये बहुत गलत रहेगा कि आप फर्स्ट टाइम इतने टाइम के लिए स्पीकिंग एग्जाम में ही मास्क पहने, तो ये एडवांस में प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि आपके फेस एक्सप्रेशन तो दिखाई नहीं दे रहे बिकॉज ऑफ मास्क, तो आपने क्या करना है, उन फेस एक्सप्रेशंस को सब्सटीट्यूट कर देना है अपने हाथों और आँखों से। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आपने अपने हाथ और आँखों का बहुत ओवर यूज करना है, but try to express what you want to say through your hands and eyes. और आप अपनी आर्म्स को भी टेबल पे रख सकते हैं और little bit you can use it to express what you are saying, क्योंकि आपके फेशियल एक्सप्रेशन हिडन है। तो ज़्यादा से ज़्यादा हैंड और आईज का यूज करें, लेकिन अगेन मेरी एडवाइस रहेगी कि ओवर यूज भी मत करें। हमारी नेक्स्ट सजेशन है कि आप बहुत काम और फोकस रहें, क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत चिंतित हैं, ऊपर से आपने मास्क पहन लिया और आपके ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो उससे आप और एंग्शियस हो जाते हैं। और एग्जाम की वजह से आप नर्वस हैं और ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो इससे आपकी चिंता और बढ़ जाती है, आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। तो हमारी एडवाइस रहेगी कि ये सोचे कि सामने वाला आपका नोन पर्सन है और उससे बड़े आराम से कम्युनिकेट करें, बहुत stay calm and focus. Enunciate words and sentences clearly. It means कि आपका प्रॉपरली हर वर्ड और सेंटेंस एग्जामिनर को समझ आना चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि Face Mask की वजह से वो हमारे माउथ की मूवमेंट को नहीं देख पा रहे, तो उससे भी काफ़ी इंफॉर्मेशन उनको मिल जाती है कि हम क्या वर्ड यूज़ कर रहे हैं, अगर हमारी प्रोनाउंसिएशन सही नहीं भी हो। लेकिन अब मास्क की वजह से एग्जामिनर हमारा फेस नहीं देख सकता, तो इसीलिए हमें हर वर्ड और सेंटेंस क्लियरली बोलना होगा। तो इसीलिए आपको इंटोनेशन एंड प्रोनाउंसिएशन पे ज़्यादा ध्यान देना होगा जब आप मास्क के साथ स्पीकिंग कर रहे हैं। अगर आप ये सारे टिप्स फॉलो करेंगे तो मास्क के साथ स्पीकिंग देने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप IELTS exam मास्क के साथ अच्छी तरह से हैंडल कर पाएँगे और इससे आपका स्कोर बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होगा। So good luck for your IELTS exam. All the best everyone. Thank you.